Hello guys, welcome back to another video. आज की स्टूडेंट में देखेंगे SBI Clerk यानी कि जूनियर एसोसिएट का, जैसे कि आपको पता है इसका रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट होने वाला है और एग्ज़ाम डेट भी आ जाएगी। इसका सिलेबस क्या रहेगा 2022 में और सब्जेक्ट का टॉपिक वेटेज कितना रहेगा, यानी कि कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं, रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा, प्री का एग्ज़ाम कब होगा, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इसे Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जितने भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट है आपको मिलने लगेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना। सो, सबसे पहले प्री एग्ज़ाम की बात करते हैं। प्री एग्ज़ाम में तीन सब्जेक्ट आते हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि जिसे न्यूमेरिकल एबिलिटी या मैथ कहते हो आप, सेकंड है रीजनिंग और थर्ड है इंग्लिश लैंग्वेज। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 35 क्वेश्चन आते हैं 35 मार्क्स के, और 20 मिनट का आपको टाइम मिलता है इसे करने को। इसके बाद रीजनिंग में भी 35 क्वेश्चन आते हैं 35 मार्क्स के, 20 मिनट का टाइम मिलेगा इस इस सेक्शन को करने के लिए। इसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज में 30 क्वेश्चन आते हैं 30 मार्क्स के, 20 मिनट आपको टाइम मिलेगा, यानी कि हर सेक्शन में आपको 20 मिनट का टाइम मिलेगा, यानी कि टोटल एक घंटे यानी कि 60 मिनट का ये एग्ज़ाम होता है जिसमें 100 क्वेश्चन आते हैं और आपको 100 मार्क्स मिलते हैं। एक क्वेश्चन सही होने पे आपको वन प्लस पॉजिटिव मार्क्स मिल जाता है और एक क्वेश्चन गलत करने पे आपको 0.25 नेगेटिव मिल जाता है, यानी कि वन बाई फोर, यानी कि अगर आपने चार क्वेश्चन गलत किए तो वन मार्क्स आपके निगेटिव हो जाते हैं। सो, जो प्री का एग्ज़ाम होता है उसमें निगेटिव मार्किंग भी होती है और इसमें सेक्शनल कट ऑफ नहीं होता है कि आपको हर सेक्शन में अलग अलग पास होना पड़ेगा, ओवरऑल कट ऑफ देखी जाती है। so, सबसे पहले न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करते हैं। जो प्री एग्ज़ाम है उसमें कितना वेटेज रहता है न्यूमेरिकल एबिलिटी का। नंबर सीरीज के फाइव क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल फिक्स है, फाइव क्वेश्चन आएंगे। सिंप्लीफिकेशन और अप्रोक्सीमेशन के पाँच से दस क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादातर टेन ही क्वेश्चन आते हैं। तो ये ये five plus ten fifteen question यहीं से आपके हो गए और थर्टी फाइव मार्क्स का है, ठीक है, फिफ्टीन क्वेश्चन यहाँ से हो गए। उसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन के भी फाइव क्वेश्चन आते हैं, fifteen plus five twenty marks. D I के एक डी आई या दो डी आई आती है, एक डी आई में पाँच क्वेश्चन होते हैं, यानी कि एक डी आई आएगी तो पाँच क्वेश्चन पक्के हो जाएंगे, यानी कि बीस प्लस पाँच पच्चीस नंबर आपके इन चार सेक्शन से ही कंप्लीट हो जाते हैं। तो इन्हें आपको अच्छी तरह प्रिपेयर करना चाहिए, number series, simplification, quadratic equation और डी आई। ये हर एग्ज़ाम में जितना भी बैंक का एग्ज़ाम होता है क्लरिकल लेवल में, ये सेक्शन इतना ही वेटेज रखता है, तो इसे अच्छी तरह प्रिपेयर कर लेना। इसके बाद मिस मिसलेनियस अर्थमेटिक आती है दस से पंद्रह नंबर की। अब वो देखते हैं मिसलेनियस अर्थमेटिक में कौन से टॉपिक आते हैं।
सो मिसलेनियस अर्थमेटिक में profit and loss, mixture and alligation, simple interest and compound interest, surds and indices. इसके बाद time and work, time and distance, mensuration जिसमें थ्री डी पूछता है, सिलेंडर, कोन, स्पेयर से। और उसके बाद ratio and proportion, number system, sequence and series, permutation and combination, ये मिसलेनियस में टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का आता है। अब बात करते हैं रीजनिंग में। सो रीजनिंग एबिलिटी में सबसे पहले प्री का एग्ज़ाम देखते हैं। प्री में पजल और सीटिंग अरेंजमेंट से तीन, तीन ये क्वेश्चन आते हैं, यानी कि तीन पजल या सीटिंग अरेंजमेंट आती है, इन्हें कंबाइन करके या तो दो सीटिंग अरेंजमेंट दे देगा, एक पजल दे देगा, या दो पजल दे देगा, एक सीटिंग अरेंजमेंट दे देगा। और एक पजल में पाँच क्वेश्चन होते हैं और एक सीटिंग अरेंजमेंट में भी पाँच क्वेश्चन होते हैं, यानी कि तीन अगर ये टॉपिक आ गए तो पंद्रह नंबर आपके यहीं से कंप्लीट हो जाते हैं। तो अगर आप दो भी अगर इसमें आई पजल और सीटिंग अरेंजमेंट तो दस क्वेश्चन आएंगे और तीन आई तो फिफ्टीन आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, यानी कि पंद्रह नंबर आपके यहीं से कंफर्म हो गए। इसके बाद इनइक्वालिटी के फाइव क्वेश्चन आते हैं और उसके बाद सीलोक्स के फोर टू फाइव क्वेश्चन हो गए, यानी कि फिफ्टीन प्लस फाइव ट्वेंटी और फाइव ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन यहीं से आपके कितने हो गए, पक्के हो गए। और पैंतीस नंबर का ये एग्ज़ाम होता है। Alpha numeric series and number series से पाँच से दस क्वेश्चन आते हैं। कोडिंग एंड डिकोडिंग से चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं। कोडिंग एंड डिकोडिंग कभी-कभी कंबाइन दे देता है या फिर सिंगल भी देता है। कंबाइन में आपको मैं दिखा देता हूँ कैसा देगा ये। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो कंबाइन में क्लब हाउस नियर लोकेटेड, इसे कोड किया गया है O L G P O X और ओ टी से। तो ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपके चार क्वेश्चन आएंगे, यानी कि चार नंबर आपके यहाँ से पक्के हो जाते हैं। इसके बाद मिसलेनियस प्रॉब्लम से पाँच से आठ क्वेश्चन आते हैं, ये भी मैं बता देता हूँ रीजनिंग का सिलेबस आपको। सो, यहाँ पे आप रीजनिंग का सिलेबस देख सकते हो, logical reasoning, alpha numeric series, ranking, direction, alphabet. Ranking से भी तीन क्वेश्चन आते हैं, दो से तीन क्वेश्चन, तो इसे भी अच्छी तरह कर लेना। Data sufficiency, coded inequality, seating arrangement, puzzle, tabulation, syllogism, blood relation. Syllogism से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं प्री में। Blood relation, input output, coding and decoding, ये इसका सिलेबस होता है। अब बात करते हैं इंग्लिश में। सो, यहाँ पे आप इंग्लिश का सिलेबस देख सकते हो जो प्री एग्जाम का होता है। क्लोज टेस्ट से पाँच से दस क्वेश्चन आते हैं, स्पोर्टिंग एरर से पाँच से दस क्वेश्चन आते हैं, फिल इन द ब्लैंक से फाइव टू सेवन क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आपको सिंगल लाइन में, डबल लाइन में, ट्रिपल फिलर ऐसे आते हैं, डबल फिलर, ट्रिपल फिलर, तो ऐसे आते हैं। पैराजम्बल से चार से पाँच क्वेश्चन आ सकते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट से चार से पाँच क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके बाद आरसी से फाइव टू टेन क्वेश्चन आते हैं, कभी-कभी सेवन भी दे सकता है एक आरसी में। वोकेबलरी से फाइव टू सिक्स क्वेश्चन आते हैं। अब इसका मैं सिलेबस दिखा देता हूँ आपको इंग्लिश लैंग्वेज का।
सो, यहाँ पे आप इंग्लिश लैंग्वेज का सिलेबस देख सकते हो। Reading comprehension, cloze test, parajumble, miscellaneous, fill in the blanks, multiple meaning and error spotting, paragraph completion, ये इसका सिलेबस होता है। बाकी ग्रामर आपको पता ही है। अब बात करते हैं मेंस एग्ज़ाम की। मेंस एग्ज़ाम में चार सब्जेक्ट आते हैं, quantitative aptitude, general and financial awareness, reasoning and English language. Quantitative aptitude में फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं फिफ्टी मार्क्स के और थर्टी फाइव मिनट आपको टाइम मिलेगा। जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस से फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं फिफ्टी मार्क्स के, थर्टी फाइव मिनट टाइम मिलेगा। रीजनिंग में फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं, फिफ्टी सिक्सटी मार्क्स के आएंगे ये और फोर्टी फाइव मिनट टाइम मिलेगा। रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड आता है, ज़्यादातर इसमें रीजनिंग का ही क्वेश्चन आता है। इंग्लिश लैंग्वेज में फोर्टी क्वेश्चन आते हैं फोर्टी मार्क्स के, थर्टी फाइव मिनट आपको टाइम मिलेगा। यानी कि टोटल वन नाइन्टी क्वेश्चन आएंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे और आपको एक घंटा साठ मिनट का टाइम मिलेगा, यानी कि टू आवर्स थर्टी मिनट का टाइम मिलता है। बाकी क्वांट में डीआई का वेटेज बहुत ज़्यादा हो जाता है मेंस एग्जाम में, आपको पता है। और जर्नल एंड फाइनेंशियल में बैंकिंग से रिलेटेड आएगा, स्टैटिक जीके आएगी। रीजनिंग में जो पजल और सीटिंग अरेंजमेंट है उसका वेटेज बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। इंग्लिश लैंग्वेज में आरसी और क्लोज टेस्ट ज़्यादा पूछा जाता है। मेंस एग्ज़ाम का भी मैं डिटेल में एक इसका भी subject, topic weightage, syllabus detail में डिस्कस कर दूंगा जब भी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब बात करते हैं कि जो SBI Clerk यानी कि जूनियर एसोसिएट है, इसका रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा, यानी कि ऑनलाइन फॉर्म कब से आएगा। इसका ऑनलाइन फॉर्म इस मंथ के लास्ट तक आ जाएगा, यानी कि इकतीस जुलाई से पहले आ जाएगा और दो महीने बाद इसका एग्ज़ाम हो जाएगा, यानी कि सिक्सटी डेज़ आपको टाइम मिलेगा। सो, आज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार Subscribe कर देना। एग्जाम से रिलेटेड अपडेट आपको मिलने लगेगी। Thank you guys.